जोतिस विद्या का लाब प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि सबसे पहले अपडेट पहुंचे आप तक नमस्कार आप सभी दर्सकों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर मैं आचारे पंकर सास्त्रे आपका अपने चैनल पर हार्दिक विनंदन करता हूँ उपस्तित हुआ हूँ दैत्य गुरु शुक्रदेव का रासी प्रवर्तन का शुवाश उप्फल को ले करके शुक्रदेव ने अपनी रासी प्रवर्तन कर ली पांच सितंबर को मद्यरात्री में ही यह अपनी नीच रासी को छोड़ करके अपनी स्वरासी में आ गये हैं त कारिस देत्य गुरु शुक्रदेव अवश्य करेंगे तो बने रहे हमारे चैनल पर और आए बात करते हैं देत्य गुरु शुक्रदेव का रासी प्रवर्तन का शुवा शुप फल के बारे में लेकिन उससे पूर्व आपको यह बता दें कि यह रासी फल चंद्र कुंडली के माधियम से तयार किया गया है अर्थात इसको आप लगन कुंडली से न देखें चंद्र कुंडली के माधियम से ही देखें बारे रासियों पर क्या प्रवाव होगा आए जानते हैं बारे बारे सभी रासियों का हाल और हम सब सबसे पहले बात करते हैं सरपर्थम रासी यान उन चार भाग्यों साल लई रासियों में से मेश रासि पर्थम रासि ऐसी है जिनके लिए शुक्रदेव मालब्वी योग बनाने का कारे कर रहे हैं सब्तम भाव में इस्तित होंगे सुरासिस थोंगे तो निश्चिती अच्छा लाव आपको दिंगे प्रेम के दिर्ष्टि गोचर से यह अति उत्तम योग आपके लिए बना हुआ है जो जातक बिवाय की इच्छा रखते हैं बिवाय की जीवन में प्रवेश करना चाते हैं उनके लिए अच्छी स्थिती बन रही है में इस रासी के जातकों को ब्योवसाई में भी लाव देखने को अवश्य मिलेगा ब्रिसव रासी की बात करें तो ब्रिसव रासी के जातकों के लिए शुक्रदेव ब्रिसव रासी के ही स्वामी हैं पहले पंचम अस्थान पर थे नीच रासी के थे कन्या रासे में और रासी प्रवर्तन कर यह चटे अस्तान पर चले गए और यहां पर शुक्रदेव की इस्तिति आपको रोगरी पूर रिन से बचाने का कारे करेगी यदि किसी भी परकार से आर्थिकी इस्तिति ब्रिसव रासी के जात्कों के खराब हो गई थी साती आप पर रिन का बोज है तो निश्चिति आप उसे शकुसल उतार पाएंगे और आर्थिक इस्तिति अच्छी रहेगी व्यवशाई छित्र में जो आपके गुप्त सत्रुत है उनका कहीं न कहीं आप दमन करेंगे और अच्छा लाप प्राफ्ट करेंगे बात करते हैं और इस रंकला में आगे जो रासी है वो है मिथुन रासी मिथुन रासी के जातकों के लिए शुक्रदेव पहले सुक्य अस्तान पर नीच रासी में इस्तित थे आप पंचम अस्तान पर इस्तित हो गए तुला रासी में मिथुन रासी के जातकों के लिए भी बहुत अच्छी इस्तिती यहां पर शुक्रदेव की रहेगी आपके लिए बिद्या से सम्मंदित समस्याएं दूर होंगे साथी संतान का सुक आपको प्राप्त होगा और यहां पर शुक्रदेव कहीं न कहीं आपके लिए यात्रा के य कारे से जुड़े हैं मार्केटिंग का कारे से जुड़े हैं ओनलाइन वर्किंग से जुड़े हैं तो निश्चिती अच्छा लाब आप राप्त करेंगे और बात करते हैं अब अगली भाग्यसाली रासी की और यह रासी है करक रासी करक रासी के जातकों के लिए शुक्रदे शुक आप प्राप्त करेंगे माता का शुक प्राप्त करेंगे तमाम भोतिक शुक शुबदाओं पर आप अनेक परकार की खर्च करेंगे और उन शुकों को प्राप्त करने में शपलता भी प्राप्त करेंगे यदि आप थोड़े सा भी प्रियत्न करते हैं किसी भी सुक के ल पहले शुक्रदेब धुतिय भाव में इस्तित थे तो कई परकार की समस्या कोटम से सम्मंदित समस्या आपको देखने को मिली होगे और अब तुलारासि में प्राक्रमस्तान पर शुक्रदेब की इस्तिती बनी है इस्त्री के माध्यम से कुछ ना कुछ लाव आपको अवश्य देखने को मिलेगा साथ ही व्यवसाय से संबंदित जितनी भी समस्याइं थी दूर अवश्य होंगी और आपके लिए भी बड़ा चड़ा आत्म विश्वास होगा अच्छी इस्तिती में आप लाब प्राप्त कर पाएंगे स्वास्त का अपना ध्यान रखना होगा शिंग रासी के जात्कों को बात करेंगे कन्या रासी के तो स्वयम लगना स्थान पर ही शुक्र देव इस्तिते मानसिक रूप से आपको बहुत पीडा उत्पन हुई होगी लेकिन अब रासी प्रवर्तन कर दूतिय भाव में चले गए तो निश्चिती अच्छी शुमदूर वक्ता शुमदूर बाणी आपकी होगी और वक्ता प्रवक्ता का कारे आप अच्छे तरह निवास सकेंगे किसी को मोटिवेट करना हो तो बहुत अच्छा प्रभाव आपका बानी के माध्यम से औरों पर पढ़ सकता है साथ ही धन के मामले में आप अत्यंत भाग्यशाली रहने वाले हैं धन की इस्तिती आपके लिए बहुत ही अच्छी बनती हुई नजर आ रही है अगली रासी की बात करेंगे और अगली रासी है हमारी तुला रासी तुला रासी का स्वामी भी शुक्र देव ही हैं पहले बेव अस्थान पर थे अनिक परकार की ब्यर्थ की यात्राई आपकी हो सकते हैं लेकिन अब आपके लिए लगन अस्थान पर ही इस्तित हो गए हैं निश्ची थी स्वास्त में आपका बहुत अच्छा प्रभाव बहुत अच्छा सुदार देखने को आपको मिलेगा आत्म विश्वास में ब्रदी देखने को मिलेगे और साथ ही आपके लिए भी मालब्वी योग का निर्मान लगन में ही हुआ है तो ब्यवसाई से संबंदित जितने भी समस्याई थी अवश्य दूर होंगी और अच्छा परदर्शन आप अपने ब्यवसाई में करेंगे निश्ची थी तुलारासी के जातकों के लिए भी अत्यंत लावदाय की स्थिती बनी हुई है यदि आप थोड़ा सा प्रियास करें प्रियत्न करें किसी भी छेत्र में जिस भी छेत्र में आपका व्यवसाई है नौकरी है कला के छेत्र में हैं तो निश्ची थी अच्छा लावा प्राप्त करेंगे साथ ही इस्त्री के माध्यम से आपके लिए भी अच्छी इस्तिती बनेगी यदि आप विवाहित है तो इस्त्री के माध्यम से भागयोदे आपका होने वाला है और यदि और विवाहित है तो निश्चिती आपको कहीं न कहीं relationship में आने का मौका भी मिलेगा तुला रासी के जातकों के लिए अच्छी इस्तिती बनेगी बात करेंगे ब्रिश्चिक रासी के जातकों की तो ब्रिश्चिक रासी के जातकों के लिए पहले लाब अस्तान पर थे वहाँ पर नीच रासी में थे और अब बे अस्तान पर है निश्चिति ब्रिश्चिक रासी के जातकों को पहले से अत्यदिक लाब अब देखने को मिलेगा बे तो हो सकता है लेकिन साथी आपके सकारात्मक उर्जा और सकारात्मक बे देखने को मिलेगा ऐसा बेव हो सकता है जो आप लंबे टाइम तक इन्वेस्ट कर सकते हैं या कोई अच्छी चीज खरीच सकते हैं जिससे सब का मन प्रसन हो सकता है साथी यात्राओं के योग आप के लिए बने हुए हैं तो यात्रा पर भी आप जा सकते हैं और अगली रासी है हमारी धनो रासी धनो रासी के जात्कों के लिए पहले कर्मस्थान पर नीज रासी में इस्ति थे और अब लावस्थान में हैं और तमाम सुख सुख़धाएं आप भी प्राप्त करेंगे और अगली जो भाग्यसाली रासी होगी वह है मकर रासी मकर रासी के जात्कों के लिए पहले भाग्यस्तान पर थे नीच रासी में इस्तित है और अब कर्म अस्तान पर इस्तित है यहां पर भी मालब भी योग आपको देखने को मिलेगा मकर रासी के जातकों के लिए भी अति उत्तम योग यदि आप कलाब परदर्शनी वह किसी भी परकार से एक्टिंग के छेत्र से जुड़े हुए हैं संगीत के छेत्र से जुड़े हुए हैं तो कारी छेत्र में चार चांद लगाने का यववक्त है हर जगह से आपको लाव देखने को मिलेगा सिर्फ लाव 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 देखने को मिलेगा यदि आप मकर रासी के जातक है और यदि सौभाग्यों से सुक्र की ही महादसा है तो निश्चिते बहुत अच्छा लाव आप प्राप्त करेंगे और अगली रासी है कुम्बरासी कुम्बरासी के जातकों के लिए क्या इस्तिती बनती है आए जानते हैं तो कुम्बरासी के जातकों के लिए इस्तिती पहले अश्टम अस्तान पर बनी वी थी और अब भाग्यों अस्तान में बात ही क्या करनी कुम्रासी के जातकों के लिए भी अति उत्तम योग बनता हुआ नजर आ रहा है। बाकी सब परकार से आपकी सुरक्सा होगी और आयो में बिर्दी होगी हो सकता है किसी गुप्त मंत्र को आप जब पाएंगे और उसका जब आपके लिए अच्छा लाब दायक रहेगा। पर किस प्रकार घटित हुआ।